नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। Bihar की जनता महंगाई की मार वैसे ही झेल रही थी। पेट्रोल से लेकर राशन के सामान तक महंगाई की मार जनता को झेलनी पड़ रही थी कि अब Bihar के बच्चों को भी महंगाई की मार का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि Bihar के स्कूलों में अब पढ़ाई करना थोड़ा महंगा हो गया है। Bihar में नौवीं और ग्यारहवीं के लिए नामांकन और परीक्षा के लिए शुल्क ढाई गुना तक बढ़ा दिया गया है। हालांकि इससे पहले शिक्षा विभाग इन मदों में बेहद ही मामूली शुल्क लेता रहा है और लंबे समय के बाद इस शुल्क में अब जाकर इजाफा किया गया है, जिसके तहत राज्य के राजकीय, राजकीयकृत और मान्यता प्राप्त माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालयों में विद्यार्थियों से कक्षा नौवीं और कक्षा ग्यारहवीं में नामांकन शुल्क पचास रुपए लेने वाले हैं। इससे पहले छात्रों से नौवीं कक्षा में प्रवेश लेने पर बीस रुपए और ग्यारहवीं में नामांकन पर पंद्रह रुपए लिए जाते थे। नौवीं कक्षा में परीक्षा शुल्क पचहत्तर रुपए और ग्यारहवीं के कला और वाणिज्य संकाय में परीक्षा शुल्क सौ रुपए और विज्ञान संकाय में परीक्षा शुल्क एक सौ बीस रुपए लिए जाएंगे। ग्यारहवीं कक्षा में कला और वाणिज्य संकाय के विद्यार्थी को शिक्षण शुल्क के रूप में एक सौ अस्सी रुपए प्रति वर्ष और विज्ञान संकाय के विद्यार्थियों को दो सौ चालीस रुपए प्रति वर्ष जमा किया जाना है। इसको लेकर शिक्षा विभाग की तरफ से पुनरीक्षित शुल्क संबंधी अधिसूचना जारी कर दी गई है। पुनरीक्षित शुल्क के मुताबिक नौवीं कक्षा में हर एक विद्यार्थी को विकास शुल्क के रूप में अस्सी रुपए और ग्यारहवीं में विकास शुल्क के रूप में दो सौ रुपए जमा करने होंगे। इससे पहले कक्षा नौ में साठ रुपए विकास शुल्क और ग्यारहवीं में एक सौ साठ रुपए विकास शुल्क लिया जाता था। ठीक इसी तरह स्थानांतरण शुल्क को दस रुपए से बढ़ाकर बीस रुपए तक कर दिया गया है, जबकि माध्यमिक में प्रायोगिक शुल्क दस रुपए और उच्च माध्यमिक में दो सौ रुपए लिए जाएंगे। वहीं अनुपस्थित शुल्क माध्यमिक में दस रुपए था, जिसको कि अब खत्म कर दिया गया है। वहीं परिचय पत्र के लिए बीस रुपए, ग्यारहवीं में सांस्कृतिक शुल्क के रूप में पचास रुपए, फॉर्म शुल्क पचास रुपए, पुस्तकालय शुल्क बीस रुपए जमा करने होंगे। हालांकि ध्यान रहे कि हमारे द्वारा बताए गए शुल्क कक्षा नौवीं और ग्यारहवीं में नामांकन के समय और कक्षा दसवीं और बारहवीं में शुल्क सत्र आरंभ होने के समय में दिया जाना है। अगर किसी अभिभावक को राशि जमा करने में कोई परेशानी अगर होती है तो विशेष परिस्थिति में प्रधानाध्यापक शुल्क भुगतान की मोहलत देंगे। यह व्यवस्था अधिसूचना की तारीख से लागू होगी। यानी कि अब साफ है कि माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्कूलों में पढ़ने के लिए अभिभावकों को अपने बच्चों के लिए ज्यादा राशि खर्च करनी होगी। इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए धन्यवाद।